तो और भाई लोग क्या लेएर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले EKTU के इंटेंस एक्जाम के बारे में जो जिसकी डेट 18 को थी मतलब 18 से रेस्टेशन फ़र्म भरे जाने थे उसमें बहुत सारे कोर्स देथे जैसे की भी फार्मा भी फार्मा लेटर इंट्री बीटेक एंबीए इंटेग्रेटेड एंबीए इंटेग्रेटेड एंबीए एंबीए तो इन सब की जो एक्जाम के रेजिस्टेशन फ़र्म डेट थी वह 18 को एनाउंस की गई थी एकेट यू के ही तुरू बट कुछ हुआ ऐसा है कि अभी तक यह रेजिस्टेशन फ़र्म की लिंक या फिर कोई अपडेट आई नहीं है कोई भी न्यूस नहीं आई एकेट यूस की तुरू से ऑफिशली बट सुनने में यह आ रहा है कि इस हफते या अगले हफते मतलब साथ आठ दिन के अंदर आपको मिल जाएंगे और जैसे ही इसकी डेट आती है कुछ भी ऑफिशल अपडेट मिलती है मैं वीडियो के तुरू आपको इंफॉर्म कर दूंगा तो सो टेंसल लेने की कोई बात नहीं है अगर आप वीडियो लगातार देखते हो इस चैनल की त तो आपको इनफर्म कर दूंगा मैं जैसी फाय्म आते हैं और बी टेक को छोड़ के जितने भी नेंटरेक्व करूज के घ्ञाम होते थें या मतलभ तो इंटर्य्स एकजाम के थिख थे थें देने के बाल अच्छी रंग पर जो अड्मिशन होते थे वह एक टिख हठी तो ह तो इनकी registration form फिल करने होंगे, उसके इंटर्स exam आपको देने होंगे, फिर उसके बाद आपकी rank के basis पे आपको admission मिलेगा, बट अगर आप किसी भी private college को directly अप्रोच करते हो, तो वहाँ पर भी directly कुछ seat होती है, जहाँ पर आपको admission मिल जाता है, हर college में जितने भी private college है, वहाँ अगर आप college को directly approach करते हो, तो admission आसानी से मिल जाता है, बट अगर बात intense exam की कर लेते हैं, तो बीटक को छोड़के, जितने भी intense exam EKTU conduct करवाता था, वो सारे करवाएगा, बीटक को छोड़के, और सारे exam के paper होंगे, और वो paper आपको देने पड़ेंगे, उससे पहले आपको य जैसे इस form से related कोई भी update आती है, तो मैं वीडियो के तुरू आपको inform कर दूँगा,